आज मकर सक्रांती है और इसका पुर्णे का सुफा साथ बचकर 21 मिनट से शाम 5 बचकर 55 मिनट तक रहेगा तो मकर सकरांती भगवान सूरे को समरपित है जब सूरे धन राशी से मकर राशी या दक्षनायन से उतरायण के तरफ जाता है तब सकरांती का त्योहार बनाया जाता है तो आज अस्तान, दान और भगवान सूर्य देव की उपासना का विशेश महत्व है आप सभी दर्शकों को R9 TV की तरह से मकर सक्रांती की हारदिक शुपकाम नाए लेकिन आप देख सकते हैं किस तरह से जो श्रद्धालू है उमें गजब का उच्छा मकर सक्रांती को लेकर देखने को मिल रहा है और पूरे देश से इसी तरह की जो तस्वीर है वो सामने आ रही है इस दोन नान और दान का वेहधी महत्वकूर्ण बताया जाता है तो सूर्यधन राशी में से मकर राशी में प्रवेश करता है सूर्यए और जब इस तरह से समीकरण बैठते हैं तो इससे मकर सक्रांती के त्योहार के रूपे मनाया जाता है और सुबह सवेरे किस तरह से घाटों पर स्नान करते श्रदालू नजर आ रहे हैं वो आप इन तीन तस्वीरों के जरे देख रहे हैं तो R9 TV की तरफ से मकर सक्रामति की शुपकामना है आप सभी को उमारा जाता है कि नदियों पर स्नान करने के लिए करने से उन्ने प्राप्त होता है बेहदी मैत वो होता है और शायद यही बज़ा है कि सभीनी माहूल देखने को मिल रहा है श्रद्धालू काफी उत्साहित है सुभा से ही घाटों पर पहुँच कर लोग जान करते हुए नजर आ रहे हैं तीन तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर आयोध्या वारणस्की रजोरी की ये तीन तस्मिरे हैं जहां पर पूजा अर्चना करते हुए ये श्रद्धालू मंदिरों में नजर आ रहे हैं तो घाटों पर स्थनान करते हुए तो इस दिन स्थान दान और सूरी की उपास्ता का विशेश्व महत्व माना जाता है तो तीन तस्विरों के जरिये मकर सक्रांती की ये धूम आपको हम दिखा रहे थे अब ये दो तस्विरे जैपूर और अहम्दाबाद की तो यहां पर भी किस तरह से सुन्दर नजारा देखने को मिल रहा है तो ये जैपूर और अहम्दाबाद की दो तस्विरे आपको दिखा रहे हैं तो दूसरी तरफ यहां गुबारों और पतंग के जरिये किस तरह से मकर सक्रांती मना आए गई वह आप तस्विरों में देख रहे हैं तो सुभा से ही जो उत्साय वह दिखाई दे रहा है अलगलग जगहाँ पर अलगलग कारेक्रम आयो जेते और यह और 20 सी सीधी तस्विर आपको हम दिका रहे हैं यहां पर भी मकर सक्रांती के तुन कि सरा देखने को मिल रही है वहापिन तस्विरों में देख कोई असर नहीं दिख रहा है इन सब चीजों को किनारा करते हुए मकड़ सक्रांती की किस तरह से मेहमें लीन है ये श्रथालू वो इन तस्विरों के जरी आपको दिखा रहे तो वारणसी की तस्विरे है तो इसनान दान और सुर्य का काफी महत्व यहां पर माना जाता है इस तरह से का वक्तों का बड़ा जमावडा यहां पर है बड़ी संख्या में घाटों पर जो लोग है वो पोहुच रहे है इसी को लेकर प्रशासन भी किस तरह से मुस्तेहदी बढ़ते हुए है ड्रोन की जरीए जो निगरानी है वो यहां पर रखी जा रही है तो आप एक तस प्रशासन मौझूद ताकि जो व्यवस्ता है वो बनी रहे इस्तती सामान ने रहे तो दूसरी तरफ घाटों पर किस तरह से भीर दिख रहे है सुबस अवेरे से ही स्नान को लेकर क्योंकि इस दिन व्यादी महत्वस्नान और दान सूर्य की उपासना का माना जाता है तो ऐस प्रश्ते में जो शुदालू है वो काफी उत्साहित मकर सक्रांती की इस सत्याहार को लेकर तो अलग अलग जगाओं से तस्वीरे सामने आ रहे हैं फ़लाल ये वारणसी की तस्वीरे हैं मकर सक्रांती की धूम को लेकर तो तो मकर सक्रांती की धूम किस तरह से रिखाई दे रहे हैं वो तस्वीरों के जरी हम आपको दिखा रहे हैं इस स्वीहार को काफी महतुपून माना जाता है माना जाता है किस नान करने से दान करने से जो अपनी मनो कामना हैं वो पूरी होती है प्रुमकर सक्तान्ती की धूम आपको R9 TV के जरीए दिखा रहे हैं